हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? तो आज मैं एकदम एनिमेशन के थ्रू तुम्हें पढ़ाने वाला हूं कि हृदय कैसे काम करता है। तो तुम लोग थोड़ा सा रिवाइज कर सकते हो, हम लोग क्या पढ़ रहे थे? सर्कुलेटरी सिस्टम, यानी कि परिसंचरण तंत्र। तो यहां पर देखो, यहीं पर मैंने तुम्हें परिसंचरण तंत्र को दिखाया था, याद है तुम्हें? और परिसंचरण तंत्र में तीन चीज हम लोगों ने देखा था, हृदय, रक्त वाहिकाएं और रक्त। ये मैंने बताया था कि पहला क्या होता है, हृदय, रक्त वाहिकाएं और रक्त। तो यहां पर तुम देख सकते हो, जैसे कि तो यहां पर देखना, यही हम लोग देखेंगे, हृदय हो गया, हृदय के साथ साथ क्या हो गया, हृदय के साथ साथ यहां देख सकते हो पूरे शरीर में क्या फैली हुई है, पूरे शरीर में, हमारे पूरे शरीर में रक्त वाहिकाएं या फिर रक्त नलिकाएं फैली हुई है, जिसमें क्या बहता है, रक्त बहता है। तो मुझे लग रहा है काफी स्टूडेंट आ गए हैं, हाँ 47 स्टूडेंट आ गए हैं। तो आज हम लोग बहुत अच्छे से हृदय के कार्य को पढ़ेंगे, बहुत मजा आएगा, एकदम बहुत मजा आएगा। यहाँ देखना, तो यहाँ देखो, तो मैंने तुम्हें हृदय बताया था, दिखाया था कि हृदय देखो कैसे कार्य करता है। आवाज सही से आ रहा है ना सबको? यहाँ देखो कैसे हृदय कार्य करता है। तो हृदय क्या है, कैसे कार्य करता है, इसको इसको थोड़ा थोड़ा मैंने कल बताया था, आज पूरा डिटेल हम लोग पढ़ेंगे। परिसंचरण तंत्र कैसे कार्य करता है, यहाँ देखो किस तरीके से जो रक्त है पूरे शरीर में, हमारे पूरे शरीर में रक्त का क्या होता है, परिसंचरण होता है। रक्त जो होता है पूरे शरीर में घूमते रहता है। रक्त को ही रुधिर बोलते हैं, रुधिर को ही ब्लड बोलते हैं, याद रखना, इसमें टेंशन मत लो। ये देखो, तो ये जो रक्त है, कल मैंने पढ़ाया था तुम्हें, ये जो रक्त है, ये रक्त वाहिकाओं में देखो कैसे ये चल रहा है। मैंने कल बताया था ना कि रक्त में क्या क्या होता है, ये सब कल मैंने पढ़ाया था। अरे ये क्या है, अरे यही तो है हमारा हृदय, जो कि कल मैंने पढ़ाया था। ये देखो, यही है हमारा हृदय। तो तुम लोग को एनिमेशन से पढ़ने मजा आ रहा है या नहीं आ रहा है? बहुत मजा आ रहा होगा। देख लो बच्चों, यही हम लोगों का क्या है, हृदय है। यहाँ देखो, ये देखो कैसा ये हृदय है। हृदय में मैंने कल चार भाग बताया था, तुम्हें याद होगा। यदि तुम कल होगे क्लास में तो तुम्हें याद होगा कि यहाँ पर मैंने चार भाग हृदय का बताया था। नीचे तुम्हारा निलय था और ऊपर क्या था बताओ, क्या था? हाँ, ऊपर था आलिंद, नीचे क्या था, निलय। तो तुम तो भूल गए होगे, तो यदि भूल गए हो तो यहां मैं दिखा देता हूं। यहां देखो, हृदय को नीचे दायां अलिंद और बायां निलय है ना। पहले तो हम लोगों ने दायां भाग और बायां भाग में हृदय को बांटा था। कल का क्लास तुमने नहीं किया होगा तो थोड़ा मुश्किल हो सकता है, क्योंकि कल हम लोग नाम पढ़ रहे थे। फिर इधर देखो, यहाँ पर क्या है ये? यहाँ पर हो गया नीचे वाला को क्या बोलेंगे? दाया निलय। ये देखो, ये वाला जो दिख रहा है ना, इसको बोलेंगे दाया निलय। इसको बोलेंगे हम लोग बाया निलय। फिर यहाँ इसको क्या बोलते हैं? यहाँ पर दाया आलिंद। और ऊपर वाले को क्या बोलेंगे? बाया आलिंद। इसको क्या बोलते थे? विभाजिका। इतना नाम याद कराया था मैंने कल, याद करो। अब देखो, अब ये है तुम्हारा एनसीईआरटी का हृदय का चित्र। तो यहाँ पर एनसीईआरटी में जो जो चीज हम लोगों को पढ़ना है, क्या क्या नाम था? ये देखो, दाया आलिंद आता है, बहुत अच्छा। दाया निलय आता है, बहुत अच्छा। बाया आलिंद, वाह क्या बात है, बाया आलिंद भी तुम्हें आता है, बाया निलय भी आता है, अरे वाह, सब तो तुम्हें आता है। लेकिन दो चार नाम और हम लोगों को आज यहाँ पर ऐड कर लेना है। तो यहाँ दो चार नाम मैं तुम्हें ऐड करा दे रहा हूं। देखो, दो चार नाम में विभाजिका मैंने बता दिया है। अब यहाँ पर दो चीज, दो चार नाम में कौन कौन से नाम याद कर लेना है, ये देखो, ये देखो ऊपर से ये जो दिख रहा है बच्चों, इसको बोलेंगे ऊपरी भाग से महाशिरा, यानी कि ये है महाशिरा। ये वाला जो दिख रहा है इसको क्या बोलेंगे? महाशिरा, जो कि शरीर के ऊपर के भागों से यहां पर पहुंच रहा है हृदय तक, तो ये हो गया महाशिरा। कहां का महाशिरा? ऊपरी भाग का महाशिरा। तो ये निचली भाग का क्या हो गया? महाशिरा। याद हो गया? ये हो गया ऊपरी ऊपरी भाग से महाशिरा, ये हो गया निचले भाग से महाशिरा। दो नाम याद हो गए, बात खत्म। अब यहां पर एक नाम याद कर लेना है, यह है महाधमनी। क्या नाम याद कर लेना है? महाधमनी। तीन नाम हो गया। देखो जरा सा फिर से एकदम फटाफट, ये क्या है? महाशिरा। महाशिरा है ना, निचले भाग का महाशिरा। ये भी क्या है? महाशिरा, बिल्कुल सही। और ये क्या है? महाधमनी। क्या है? महाधमनी। और ये दो नाम एक्स्ट्रा अब याद करना, एक है फुफ्फुस धमनी और एक है फुफ्फुस शिरा। कोई दिक्कत नहीं ना? दिक्कत? तो ये नाम तुम अपने दिमाग में थोड़ा सा रखोगे और उसके बाद हृदय के फंक्शन को हम लोग देखेंगे, हृदय के कार्य को हम लोग देखेंगे। तो अब थोड़ा सा हृदय के फंक्शन को, हृदय के कार्य को देखने के पहले कुछ और चीज को मैं यहां पर तुम्हें दिखाना चाहता हूं, और वो है हमारा फेफड़ा का कार्य। फेफड़ा कैसे कार्य करता है? तुम बोलोगे सर आप तो हृदय पढ़ा रहे थे और हृदय पढ़ाते पढ़ाते फेफड़ा में कहां घुस गए? तो यहां पर जरा सा समझो कि हृदय का कार्य और फेफड़ा का कार्य दोनों एक दूसरे से रिलेटेड है।
हृदय और फेफड़ा दोनों एक दूसरे से रिलेटेड है, यानी कि तुमको हृदय यदि समझना है तो फेफड़ा यानी कि लंग्स यानी कि श्वसन तंत्र के बारे में जो मैंने पढ़ाया है उसको थोड़ा सा यहाँ पर तुमको रिवीजन करके चलना होगा। तो बताओ यहाँ साफ साफ दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? जल्दी बताओ। यहाँ दिख रहा है? यहाँ देखो, सबको दिख रहा है? यहाँ दिख रहा है यदि तो बताओ कि क्या हो रहा है, एनिमेशन दिख रहा है कि यहाँ हमारा श्वसन तंत्र है और श्वसन तंत्र में क्या आ रहा है बच्चों? ऑक्सीजन आ रहा है। श्वसन तंत्र में हम लोग यहाँ से क्या ग्रहण कर रहे हैं? ऑक्सीजन को ग्रहण कर रहे हैं। और ये देखो यहाँ से ऑक्सीजन आया ना, तो ये ऑक्सीजन देखो, ये मैंने सब पढ़ा दिया है तुम्हें। यही ऑक्सीजन यहाँ पर कहां पर आता है? एल्वियोलाई में आता है, जिसे हिंदी में क्या बोलते हैं? कूपिका। कहां आता है? कूपिका। तो ये ऑक्सीजन कूपिका में आता है और कूपिका के चारों ओर रक्त नलिकाएं होती हैं जहां पर इसको अवशोषित कर लिया जाता है। चलो यहां देखो जरा सा, तुम्हें समझ में आ जाएगा। यहां देखना क्या आ रहा है, जल्दी से देखो, ऑक्सीजन आ रहा है। ऑक्सीजन आया तो ऑक्सीजन फेफड़ा में गया ना, वहां पर ये जो ऑक्सीजन है वह कूपिका में, कूपिका के चारों ओर उपस्थित, कूपिका के चारों ओर उपस्थित क्या है? ये देखो, यही है ब्लड कैपिलरीज, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं बताओ? ये देखो, इसको हम लोग बोलते हैं रक्त नलिका। क्या बोलते हैं? रक्त नलिका। तो देखो यही है कूपिका कोश। क्या है? कूपिका कोश। कूपिका कोश में क्या है? O2 है, जो कि यहां पर आ गया। कहां पहुंच गया? रक्त नलिका में पहुंच गया। अब बच्चों जरा बताओ, यदि ऑक्सीजन रक्त में मिल जाता है तो उसे कैसा रक्त कहते हैं? ऑक्सीजन युक्त रक्त। क्या बोलते हैं? ऑक्सीजन युक्त रक्त, याद होगा तुम्हें, यानी ऑक्सीजनित रक्त कहते हैं, ऑक्सीजनेटेड रक्त कहते हैं, या फिर ऑक्सीजन युक्त रक्त कहते हैं। जो भी नाम से तुम बोलना चाहो बोल सकते हो। तो बोलोगे कि सर ये जो पढ़ा रहे हैं इसका मतलब क्या है, ये यहाँ पर क्यों पढ़ा रहे हैं? तो सिंपल सा यहाँ मैं बताना चाह रहा हूं कि जो हमारा फेफड़ा है, जब हम लोग सांस में ऑक्सीजन लेते हैं तो वो जब फेफड़ा में जाता है तो फेफड़ा में जो रुधिर आ रहा है ना, यहां पर देख रहे हो, उसको ऑक्सीजनित कर देता है, मतलब उसमें ऑक्सीजन मिल जाता है। ठीक है, ये थोड़ा सा बात याद रखना, नहीं याद है तो फिर थोड़ा देर में मैं इसको फिर समझाऊंगा ही, तब याद रखना। यहां भी देखो इसी का चित्र दिखाया गया है, इस चित्र में भी देख सकते हो तुम, यहाँ पर यहाँ देखना, इस चित्र में भी यही दिखाया गया है कि ये क्या है, ब्लड कैपिलरीज है, यानी कि रक्त वाहिका है। ये तुम्हारा कूपिका को दिखाया गया है, ठीक है। कूपिका से ऑक्सीजन देखो यहाँ पर आ रहा है, क्या आ रहा है, ऑक्सीजन आ रहा है। और ये ऑक्सीजन, ये जो नीला नीला दिख रहा है ना, ये देखो उसको लाल लाल बनाते जा रहा है, यानी कि नीला रक्त को क्या बना देता है, लाल रक्त बना देता है। तो शुरू में ही मैंने बताया था कि नीला रक्त कैसा होता है, नीला रक्त वैसा होता है जिसमें ऑक्सीजन नहीं रहता है, और लाल रक्त कैसा होता है जिसमें ऑक्सीजन रहता है, ठीक है। तो इस तरीके से तुम यहाँ पर इस बात को इस बात को दिमाग में रखो कि नीला रक्त कैसा होता है जिसमें ऑक्सीजन नहीं रहता है, और लाल रक्त कैसा होता है जिसमें ऑक्सीजन रहता है, ठीक है। तो इतना अच्छा से मैं तुम्हें बता रहा हूं यहाँ पर, तुम लोग डिसलाइक पे डिसलाइक मारे जा रहे हो, क्या बात है। यहाँ देखना, हृदय का फंक्शन हम लोग पढ़ेंगे तो देख लो कैसा ये हृदय है और ये कैसे कार्य करता है। तो अब हम लोग डायरेक्ट हृदय के कार्य पर पहुंच जाएंगे और मैं समझाऊंगा तुम्हें कि हृदय कैसे कार्य करता है। तो बहुत आसानी से सीखने के लिए यहाँ तुम एनिमेशन देख सकते हो। अब ये नेक्स्ट एनिमेशन यहाँ पर हम लोग देखेंगे। चलो यहाँ इस एनिमेशन को हम लोग देखेंगे और इस एनिमेशन से समझेंगे कि हृदय कैसे कार्य करता है। देखो बच्चों, एकदम सिंपल सिंपल लैंग्वेज में सीखना है। देखो यहाँ तो हृदय जो है वह पूरे शरीर से ऑक्सीजन विहीन रक्त को अपने पास बुलाता है। यही समझ लो कि O2 रहित, एक एक बात को सीखो कि पूरे शरीर से ऑक्सीजन विहीन रक्त को हृदय अपने पास बुलाता है। तो तुम देख सकते हो यहाँ किस तरीके से हृदय में ऑक्सीजन विहीन रक्त पहुंच रहा है। यहां देख लो तो जरा सा, यहां देखो, एक सेकेंड में मैं दिखा रहा हूं तुम्हें। यहां देखना, एकदम धीरे धीरे मैं पढ़ाऊंगा तो तुम्हें समझ में आ जाएगा। यहां देखना, थोड़ा सा इसको हम लोग फिर से कर लेते हैं तो तुम्हें सारा ये समझ में आ जाएगा। देखो ये दिख रहा है रक्त, हमारे हार्ट का फंक्शन। तो यहां देखो, देखना मैं इसको पॉज कर दे रहा हूं। क्या हुआ, पूरे शरीर से ऑक्सीजन विहीन रक्त या बोलेंगे नीला रक्त कहां पर आया, हृदय में आया। यहां तक समझ गए। फिर यह जो हृदय है इस नीले रक्त को कहां भेज देता है, बताओ जरा सा कहां भेज देता है? यस, ये भेज देता है लंग्स के पास, यानी कि फेफड़ों में भेज देता है। तो क्या तुम बता सकते हो कि ये फेफड़ा में नीले रक्त को क्यों भेजता है? ताकि वहां ऑक्सीजन जुड़ सके। देखो यहां पर, यहां पर ऑक्सीजन जुड़ जाएगा, ये देखना, यहां देखो ये यहां देखना तुम लोग, यहां देखोगे तो बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। एक सेकेंड में दिखा देता हूं तुम्हें। यहां देखना, पूरे शरीर से नीला रक्त हृदय में आया। अब ये जो नीला रक्त है हृदय में आया, उसमें ऑक्सीजन नहीं है। अब ये ऑक्सीजन मिलाने के लिए, रक्त में ऑक्सीजन मिलाने के लिए कहां भेज देगा उसको? फेफड़ा में भेज देगा। तो देख लो तुम, यहां फेफड़ा में ये रक्त चला गया। यहां देखना, ये रक्त कहां चला गया? फेफड़ा में। देख रहे हो तुम लोग, ये नीला रक्त कहां चला गया है? फेफड़ा में चला गया। ये देखो, ये ऑक्सीजन विहीन रक्त आया हृदय में, ऑक्सीजन विहीन रक्त आया हृदय में, और हृदय से कहां चला गया है? फेफड़ा में। हृदय से फेफड़ा में कौन गया है? वैसा रक्त गया है जिसमें ऑक्सीजन नहीं है। तो जब हम लोग सांस लेते हैं ना, तो ऑक्सीजन इसमें मिल जाएगा और ये नीला रक्त क्या हो जाएगा? लाल रक्त हो जाएगा। देखो यहां पर, ये देखना, नीला रक्त कैसा हो गया, देख लो, लाल रक्त हो गया। तो ये लाल रक्त क्यों हुआ अब बताओ? क्योंकि इसमें ऑक्सीजन मिल गया। किसमें ऑक्सीजन मिल गया? रक्त में ऑक्सीजन मिल गया। यहां से फिर तक सुनो, यहीं तक हम लोग बात करते हैं। देखो, हृदय का कार्य हम लोग पढ़ रहे हैं। हृदय के कार्य में हम लोग को क्या बताना है कि सबसे पहले हृदय क्या करता है, पूरे शरीर के ऊपरी भाग से और नीचे भाग से ऑक्सीजन विहीन रक्त को अपने पास बुलाता है। देखो, पूरे शरीर से ऑक्सीजन विहीन रक्त को, पूरे शरीर से ऑक्सीजन विहीन रक्त को अपने पास बुलाता है और उसके बाद, उसके बाद क्या करता है, इसको फेफड़ों में भेज देता है। देखो, उसके बाद फेफड़ा में भेज दिया। कहां भेज दिया? फेफड़ा में भेज दिया। अब फेफड़ा में भेजने पर इसमें ऑक्सीजन मुक्त ऑक्सीजन मिल जाता है, क्योंकि जो हम लोग सांस लेते हैं वो फेफड़ा में जाएगा, मैंने शुरू में ही बता दिया तुम्हें। तो इस तरीके से ये जो ब्लड है, ये जो रक्त है, इसे बोलते हैं ऑक्सीजन युक्त रक्त। तो अब क्या होगा, अब क्या होगा, हृदय वापस इसे अपने पास बुलाएगा, इस ऑक्सीजन युक्त रक्त को अपने पास बुलाता है और फिर पूरे शरीर में इसको भेज देता है। यहां देखो तुम लोग, देखो ऑक्सीजन युक्त रक्त आएगा हृदय में, देखो आ रहा है, यहां पर देखना ऑक्सीजन युक्त रक्त आ रहा है हृदय में, और फिर यहां से ये इसे पूरे शरीर में भेज देगा। देखो ये पूरे शरीर में भेज रहा है, दिख रहा है तुम्हें? तो इस तरीके से हमारा हृदय कार्य करता है। देखो हृदय में आया कैसा रक्त? नीला रक्त। बोलो कहां भेजेगा, जल्दी बोलो। फेफड़ों में। तो भेज दिया फेफड़ों में। क्यों भेजा बोलो? यस, ऑक्सीजन मिलाने के लिए। तो देखो ऑक्सीजन मिल गया, कैसा हो गया? लाल।
फिर वापस हृदय में आएगा, फिर यहाँ से पूरे शरीर में भेज दिया जाएगा। देखो पूरे शरीर में भेज दिया जाएगा। यही है हृदय का कार्य। एक बार और देख लें, देखो पूरे शरीर से ऑक्सीजन विहीन रक्त आया कहाँ? हृदय में। इसके बाद ये कहाँ भेजेगा? यस, इसके बाद ये भेज देगा फेफड़ों में। फेफड़ों में क्या हुआ? ऑक्सीजन मिल गया। ऑक्सीजन मिलके क्या हो गया? लाल रक्त बन गया। वापस ये हृदय अपने पास बुलाएगा और इसको पूरे शरीर में भेज देगा। कोई दिक्कत? यही है तुम्हारा हृदय का फंक्शन। इसी को क्या बोलते हैं? हृदय का फंक्शन। और इससे ही हम लोग बोलते हैं डबल सर्कुलेशन, यानी दोहरा रक्त परिसंचरण। तो इसी को हम लोगों को अब यहाँ जो हम लोगों का चित्र है उसमें यहाँ देख लेना है। ये देखो यहाँ पर मैं दिखा दे रहा हूं, यहाँ देखो, देखो यहाँ पर मैं तुम्हें दिखा दे रहा हूं, यहाँ देखना। तो पूरे शरीर से, यहाँ देखो एक सेकेंड, यहाँ देखना, तो पूरे शरीर से नीला रक्त, पूरे शरीर से नीले रंग का रक्त जिसमें ऑक्सीजन नहीं है, वह कहाँ आया? हृदय में। तो हृदय में कहाँ आता है? दायां आलिंद में प्रवेश करता है। सबसे पहले कहाँ आता है? दायां आलिंद में। इसके बाद ये पहुंच जाता है तुम्हारा दायां निलय में। देखो ये कहाँ पहुंच गया? दायां निलय में। पूरे शरीर से रक्त कहाँ आया? दायां आलिंद में। दायां आलिंद से दायां निलय में, और फिर इसके बाद चल जाता है फुफ्फुस में। कहाँ चल जाता है? फुफ्फुस यानी फेफड़ों में। फेफड़ों में चला जाता है। फेफड़ों में फिर क्या होगा? ऑक्सीजन मिलेगा। तो ऑक्सीजन मिलेगा तो फिर ऑक्सीजन युक्त रक्त कहाँ आएगा? बायां आलिंद में। फिर बायां आलिंद से बायां निलय में, और फिर बायां निलय से होता हुआ महाधमनी, और फिर पूरा शरीर में चला जाएगा। पूरे शरीर में जाने पर ऑक्सीजन इसका यूज हो जाएगा और ये हो जाएगा ऑक्सीजन विहीन रक्त, विहीन रक्त। और फिर ये पूरे शरीर से होता हुआ कहाँ जाएगा? हृदय में।